Hey everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की ज़बानी बच्चों। और आज हम पढ़ने वाले हैं the lymphoid organs of your body. पर उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप नीट क्वालिफाई करना चाहते हैं या आप आईआईटी क्वालिफाई करना चाहते हैं तो हमारी वेल एक्सपीरियंस टीम को फॉलो कर सकते हैं। They are well trained. आप इनको फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली नीट या आईआईटी क्वालिफाई कर सकते हैं। बिना किसी देरी के मैं शुरू करती हूँ आज की कहानी, which is the immune system of the body. चलिए शुरू करते हैं। आइए, इम्यून सिस्टम ऑफ बॉडी का मतलब ये है, चलिए शुरू करते हैं। एक भूमिका बांध देती हूँ आपको इस लेक्चर के लिए। Whenever we talk about the immune system, चलो चलो जल्दी जल्दी शुरू करते हैं। सबसे पहले आज हम इम्यून सिस्टम में बच्चों जी हम लोगों ने पढ़ा कितने प्रकार की सेल बच्चों, इम्यून सिस्टम में हमने कितने प्रकार की सेल्स पढ़ी है मैम? हमने दो प्रकार की सेल पढ़ी। एक होती है बच्चों जी बी सेल, ठीक है, एंड दूसरी होती है बच्चों जी टी सेल, ठीक है। One is a T cell. Done है। I don't think so कि इसको मुझे बताने की जरूरत है, ये तो आप पहले ही जानते थे, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। बी सेल आपको कौन सी इम्यूनिटी देती है बच्चों? ये देती है मैम हमको ह्यूम्यूरल इम्यूनिटी, ठीक है। ये हमको कौन सी इम्यूनिटी देती है? ह्यूम्यूरल इम्यूनिटी, ठीक है। और अगर मैं टी सेल की बात करूं तो ये हमको क्या देती है बच्चों? Cell mediated immunity. Done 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 done, ठीक है, ठीक है। अब कहानी में ट्विस्ट ये है कि ये बी और टी सेल बनते कहाँ हैं, ठीक है। तो अब ये हो गई इम्यूनिटी के बारे में। सो बेसिकली ये दोनों हमको कौन सी इम्यूनिटी देते हैं ये हम समझ गए। Now the question is कि ये दोनों बनते कहाँ पर हैं, ठीक है। चलिए इसको भी देखते हैं। अ, ओ, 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 चलो देखते हैं इसके बारे में, इसके बारे में। चलो देखो आ जाओ बच्चों, बी और टी सेल की बात करूं, बी एंड टी सेल, ठीक है, बिटवीन नहीं है ये। बी एंड टी सेल की बात करूं तो ये दोनों जो हैं ये बनते बोन मैरो में हैं। कहाँ बनते हैं? फॉर्मेशन इनका कहाँ है? फॉर्मेशन है बोन मैरो, ठीक है, बोन मैरो। चलो अब आपको कुछ प्रोसेस समझाती हूँ, वो ध्यान से समझना। देखो हमारे पास कुछ प्रोसेस होते हैं, ठीक है। जब भी हम लोग किसी आ, सेल को चाहते हैं कि एंटीजन से जाके धड़ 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 लड़े, तो क्या क्या प्रोसेस होने चाहिए। सबसे पहले क्या होना चाहिए उसका, बोलो मेरे साथ। सबसे पहले उसका होना चाहिए फॉर्मेशन, इजंट it? सबसे पहले उसका क्या होना चाहिए बच्चों? फॉर्मेशन।
फिर उसका होना चाहिए बच्चों जी मैच्योरेशन। क्या होना चाहिए फॉर्मेशन के बाद? मैच्योरेशन। डन है। मैच्योरेशन के बाद क्या होना चाहिए? प्रोलिफरेशन, ठीक है, प्रोलिफरेशन, ठीक है। और प्रोलिफरेशन के बाद क्या होना चाहिए बच्चों? एक्टिवेशन, ठीक है, एक्टिवेशन या इसी को हम एक्शन भी कह सकते हैं। अब ये किस चीज के लिए मैम बता रही है तुम्हारी, वो ध्यान से सुनो। सो बेसिकली हाउ मेनी खतरनाक वाली सेल्स जो आपके इन्फेक्शन से लड़ रही हैं वो है बी और टी सेल। कहाँ होती हैं ये? बोन मैरो में, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि बी और टी सेल दोनों का फॉर्मेशन कहाँ होता है बच्चों, तो ये होता है आपके बोन मैरो में। कहाँ होता है बच्चों? बी और टी सेल दोनों का फॉर्मेशन कहाँ होता है? आपके बोन मैरो में। चलिए अभी हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में क्या होता है। अब अगर मैं स्पेसिफिकली बच्चों बी सेल की बात करूं, किसकी बात करूं? बी सेल की बात, ठीक है, बी सेल की बात, तो बी सेल का जो मैच्योरेशन होता है, ध्यान से समझना, जो मैच्योरेशन होता है बी सेल का वो भी बोन मैरो में होता है। बी डॉट एम लिख रही हूँ, ठीक है। बी सेल का मैच्योरेशन जो होता है वो बी बोन मैरो में होता है, पर अगर टी सेल की मैच्योरेशन की बात करूं तो ये होता है thymus में। अब ये मैच्योरेशन क्या होता है वो ध्यान से समझना है। जैसे मान लो, जैसे मान लो कि आ, एक सेल है, जैसे हमने बी सेल बनाई, ठीक है। अब ये जो बी सेल है, ध्यान से समझेंगे मेरी बात, ये जो बी सेल है ये आपकी सेल को आ, क्या ना समझ ले बच्चों, अगर ये जो सेल है, ध्यान समझना, अगर ये बी सेल ने आपकी आपकी खुद की बॉडी को क्या समझ लिया, नॉन सेल समझ लिया, तो ये आपकी खुद की बॉडी को किल कर लेती है। तो बेसिकली मैच्योरेशन का मतलब ये होता है कि जो आपकी सेल है, जैसे मान लो ये बी सेल है, तो बी सेल के ऊपर क्या लगते हैं? रिसेप्टर, ठीक है। क्या लगते हैं बच्चों? रिसेप्टर लगते हैं। और इस रिसेप्टर को क्या करते हैं, ये सेल्फ, सेल्फ और नॉन सेल्फ के बीच में डिफ्रेंशिएट करवाते हैं। समझ में आ गई बात? ध्यान से सुनो। हमारा बी और टी सेल दोनों का फॉर्मेशन कहाँ होता है? ये होता है बोन मैरो में। Please listen to me very carefully. पर अगर मैं बी सेल की बात करूं तो उसका मैच्योरेशन कहाँ होता है? आपका बोन मैरो में। अब आपको मैं ये समझा रही थी, जैसे ये हमारी बी सेल है, ठीक है, अभी ये बन चुकी है, पर अगर मैं चाहती हूं कि बताओ मैच्योर बी सेल क्या होती है, तो मैच्योर बी सेल का मतलब ये है कि ये बी सेल है और इसके ऊपर एक रिसेप्टर लग गया है। ये रिसेप्टर हमको ये बताता है कि भैया ये मेरा है और ये मेरा नहीं है, ठीक है। समझ आ रही बात? तो कौन मेरा है, कौन मेरा नहीं है, कौन मेरे खानदान का है, कौन किसी और खानदान का है, कौन जो है तो किसी और जो है कबीले से आके मेरे बॉडी में घुस के बैठा हुआ है, ये रिसेप्टर पहचानते हैं। तो ये एक मैच्योर बी सेल है जो कहाँ होती है? बोन मैरो में। ऐसे ही टी सेल्स जो होती हैं वो बेसिकली बनती तो कहाँ है? बोन मैरो में, पर मैच्योर होने मतलब रिसेप्टर लगने के लिए वो कहाँ पे चली जाती? thymus में चली जाती है, ठीक है। अब आपको मैं ये समझाना चाहती हूँ, पहले पूरी बात समझ लो, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पर बी सेल भी बनी हुई है, ध्यान से समझते जाइएगा, पहले मैं पूरा पढ़ा दूं उसके बाद कहानी और समझिएगा क्यों हम ये डिस्कस कर रहे हैं, आपको आखिरी में क्लियर हो जाएगा। अब बी सेल जो है, ठीक है, बी सेल जो है वो क्या करता है, बी सेल अपना नंबर बढ़ाएगा। This is the B cell, B cell, B cell, बहुत सारे बी सेल बनते जाएंगे, दिस इज प्रोलिफरेशन। ऐसे ही टी सेल है, टी सेल भी अपना नंबर बढ़ाएगा, this is called as proliferation, ठीक है। ये नंबर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और एक्टिवेशन एक्शन मतलब इसको कहते हैं एंटीजन किलिंग, ठीक है, एंटीजन किलिंग। क्लियर है बात, आपको समझ में आई बात? अब ऐसा क्यों मैंने बोला वो ध्यान से समझिए। अभी तक हमने क्या डिस्कस कर लिया, हमने मैम ये डिस्कस कर लिया कि हमारे इम्यून सिस्टम में दो प्रकार की सेल्स होती हैं, बी और टी सेल्स, ठीक है। ये बी सेल हमको ह्यूमरल इम्यूनिटी देती है और टी सेल हमको सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी देती है। पर हमारे मन में एक बहुत ही बड़ा प्रश्न ये था कि ये बनती कहाँ पर है, तो बी और टी सेल दोनों ही कहाँ बनती है, बोन मैरो में। अब क्वेश्चन ये है कि बोन मैरो क्या है वो हम डिस्कस करेंगे अभी। ये दोनों कहाँ बनती है मेरे जिगर के टुकड़ों, ये बोन मैरो में ही बनती है। पर टी सेल की अगर मैं बात करूं तो टी सेल मैच्योर होने के लिए कहाँ चली जाती है, टी सेल मैच्योर होने के लिए thymus में चली जाती है। समझ हो गई इतनी बात, ठीक है। और मैच्योरेशन का मतलब ये है कि अभी बी सेल जो है वो कपड़े नहीं पहनी हुई है, कपड़े नहीं पहनेगी तो वो कभी ये नहीं पहचान पाएगी कौन मेरा है कौन मेरा नहीं है, तो उसको कपड़े पहनाने का काम होता है मैच्योरेशन। पर सिर्फ एक बी सेल से एक टी सेल से तो काम नहीं चलेगा, तो इनको नंबर हमें बहुत ज़्यादा चाहिए ताकि वो इफेक्टिवली इन्फेक्शन की किलिंग कर सके। तो प्रोलिफरेशन मतलब नंबर बढ़ाना। जब एक बार हमने नंबर बढ़ा लिया तो अब हम फाइटिंग फाइटिंग खेलेंगे, ठीक है। और जब हम फाइटिंग खेलकर एंटीजन को किल कर देते हैं तो this is called as activation of B and T cell for the killing of antigen, ठीक है। नाउ अब आपको मैं बताती हूँ कि जिन, ओके मैं कौन सा कलर लूं, कलर का बड़ा शॉर्टेज है यहाँ पे। जिन भी ऑर्गन्स में बॉडी के बी और टी सेल का फॉर्मेशन और मैच्योरेशन होता है, दोनों में एरो देखिए कहाँ होता है। जिन भी बॉडी के ऑर्गन्स में, ये मैं ऊपर बिठा रही हूँ बच्चों, ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूँ। जिन भी बॉडी के ऑर्गन्स में आपका क्या होता है, मैच्योरेशन और फॉर्मेशन होता है, किसका किसका किसका, कौन बोला, रसोड़े में कौन था, बी और टी सेल, ठीक है। तो फॉर्मेशन और मैच्योरेशन जो जहां पर भी होता है बी और टी सेल का, इन्हें हम कहते हैं बच्चों primary lymphoid organ. Listen to me very carefully क्योंकि इससे सवाल आ सकता है। primary lymphoid organ, ठीक है, क्या कहते हैं इनको हम, primary lymphoid organ. Primary lymphoid organ are those organ जहां पर मैच्योरेशन और फॉर्मेशन होता है किसका, किसका, बी और टी सेल का। क्लियर हो गई बात। पर सिर्फ मैच्योर कर देने से काम नहीं बनेगा कि एक बी सेल पूरे इन्फेक्शन को थोड़ी किल कर सकती है यार, या कोई टी सेल जो है पूरे इन्फेक्शन को थोड़ी किल कर सकती है। तो बेसिकली अब हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोलिफरेशन, ठीक है, पिंक कलर से लेती हूँ, ठीक है। अब proliferation and killing of antigen ये कहां पर होते हैं, ये होते हैं आपके secondary lymphoid organ. हा हा हा, ये कहाँ होते हैं? Secondary lymphoid organ. समझ में आ गई बात? तो ये बात, ये जो है ये पूरी कहानी प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन की है और ये सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन की है। तो जिस जगह पर फाइटिंग फाइटिंग हो रहा है, लड़ाई झगड़ा हो रहा है, किलिंग ऑफ इन्फेक्शन हो रहा है, नंबर बन रहे हैं बहुत सारे, वो होती है सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन। और जहां पर पहली बार बनता है और मैच्योर होता है उसको हम कहते हैं आपका प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन। ठीक है, तो आपको मैं ये समझाने की कोशिश कर रही हूं कि बॉडी में बहुत सारे लिम्फॉइड ऑर्गन होते हैं बच्चों, भयंकर सारे। ये लिम्फॉइड ऑर्गन का what is the work of lymphoid organ? Lymphoid organ का मेन काम होता है कि तुम बी और टी सेल बनाओ, ठीक है, जो कि इन्फेक्शन को किल कर सके। तो बनाना है तो कौन सा लिम्फॉइड ऑर्गन? प्राइमरी। पर अगर किल करना है, नंबर बढ़ाना है बी और टी सेल का, तो इसे हम कहते हैं आपका सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन। समझ में आ गई बात? डन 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 डन, इतनी बात हो गई। अब हमको एग्जैक्टली आज के पॉइंट ऑफ व्यू में ये डिस्कस करना है, ये बार बार ये क्यों आ जाता है यार, ठीक है। आज हमको ये डिस्कस करना है बच्चों जी कि प्राइमरी और सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन होते क्या है। What is a lymphoid organ? Lymphoid organ वो होते हैं जहां पर बी और टी सेल बनती है, ठीक है। सिर्फ आपको अभी यही जानना है, ठीक। लिम्फॉइड ऑर्गन दो प्रकार के हो सकते हैं, एक हो सकता है प्राइमरी और दूसरा हो सकता है सेकेंडरी। डन, समझ में आ गई बात। प्राइमरी का एग्जाम्पल हमने क्या पढ़ा, क्या पढ़ा, बोलो बोलो बोलो। प्राइमरी का एग्जाम्पल हमने पढ़ा मैडम जी बोन मैरो और हमने पढ़ा thymus, ठीक है। अब हम दोनों को पहले डिस्कस कर लेते हैं, then will move to the secondary. चलिए शुरू करते हैं। आई होप कि कहानी आपको समझ में आ गई होगी, बोरिंग बोरिंग तो नहीं लग रहा है। Human immune system consists of a lymphoid organ, tissue cells and soluble molecule like antibodies. Immune system recognize the foreign antigen and responds to these, remembers them. ठीक है। सो बेसिकली lymphoid organs के अंदर क्या बनता है, बी और टी सेल्स बनते हैं। और ये बी और टी सेल्स क्या करते हैं, ये बी और टी सेल्स जो होते हैं फॉरेन पार्टिकल्स को रिकॉग्नाइज करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली लिम्फॉइड ऑर्गन वो ऑर्गन होते हैं जहां पर आपके लिम्फॉइड सेल्स बनती हैं, जहां पर आपको इन्फेक्शन करने कर इन्फेक्शन को किल करने वाली सेल्स बनती है, ठीक है। This system also play an important role in the allergic reactions, ठीक है। यही सिस्टम जो है ये एलर्जिक रिएक्शन में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, डन है। So this system also play an important role in allergic reaction, autoimmune diseases and organ transplantation. अब यहाँ पर बात चली है तो एक बात और आपको समझा देती हूँ मैं, क्योंकि आपको जानना बहुत जरूरी है। देखो ये जो रिसेप्टर यहाँ पर आपके लग रहे हैं, ठीक है, मैच्योरेशन के दौरान बी सेल्स के ऊपर जो रिसेप्टर लगते हैं, ये रिसेप्टर जो है हम पहचानते हैं कि कौन सा सेल मेरे बॉडी का है और कौन सा सेल मेरे बॉडी का नहीं है बच्चों, समझ में आ रही बात। अब कई बार ऐसा होता है, ध्यान से सुनना, कई बार ऐसा होता है कि यहाँ पर जो बी सेल्स बनी है वो अपनी ही बॉडी की सेल्स को क्या समझने लगते हैं, फॉरेन।
आ रा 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 जब अगर अपनी ही बॉडी की सेल्स को फॉरेन समझने लगोगे तो क्या होगा बच्चों, हम अपनी ही बॉडी की सेल्स को मारना शुरू कर देंगे। और अगर ऐसा हमने कर दिया तो हम कौन से डिजीज से सफर कर रहे हैं? हम सफर कर रहे हैं ऑटो इम्यून डिजीजेस से। पढ़ा है ना हम लोगों ने, हम लोगों ने ऑटो इम्यून डिजीजेस में पढ़ा कि हम अपनी ही बॉडी सेल्स को क्या कर रहे हैं, इन्फेक्ट कर रहे हैं। इन्फेक्ट मतलब किल कर रहे हैं, because we make the antibodies against our own body cells. ठीक है, तो कई बार ऐसा होता है कि ड्यूरिंग द मैचुरेशन हम कुछ ऐसी बी और टी सेल्स बना लेते हैं जिन जो उनके ऊपर रिसेप्टर जो है, ये रिसेप्टर इसीलिए होता है कि कौन मेरा है कौन मेरा नहीं है, पता चला इनके ऊपर रिसेप्टर ढंग से बना नहीं और ये अपनी ही सेल्स को मारना शुरू कर दे, तब बड़ी दिक्कत है। तो यहाँ पर एक सिलेक्शन प्रोसेस होता है, तू आ, अच्छा तू फैक्ट्री में काम करेगा, अच्छा तू आ जा, तेरा हाइट इतना है, तेरा हेल्थ इतना है। जब क्वालिफिकेशन डालते हैं, योग्यता, एक योग वर की प्राप्ति चाहिए, मतलब क्या बोलते हैं, एक योग वर चाहिए, सुंदर सुडौल गोरा सुंदर मूछ वाला इतनी आय वाला लड़का ढूंढते हो, तो जब भी एड आता है पेपर में तो जो नहीं चाहिए होता उसको हटा देते हो ना, कि ये सबसे थोड़ी शादी कर सकता है। फिर हमको जो सिलेक्टेड होता है उसी को ले आते हैं, भैया उससे शादी वादी करवाते हैं। तो यहाँ पर भी ऐसा है, ऐसा नहीं है कि मैचुरेशन के दौरान सिर्फ यही बिल्कुल ट्रिम ट्रिम स्लिम ट्रिम सुंदर सुंदर बी सेल बनेंगी, कई बेकार भी बनती हैं जो अपनी ही बॉडी सेल्स को फॉर्मेशन मतलब मार सकती हैं अपनी बॉडी सेल्स को। तो ऐसी कंडीशन में जो आपके प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन होते हैं वो क्या करते हैं, नेगेटिव सिलेक्शन भी करते हैं। अच्छा तू आ रहा है, जैसे आर्मी में हाइट नापते हैं ना वैसे ये भी, अच्छा तू ठीक नहीं है, चल उधर चल उधर, तो फिर इनको जो है secondary lymphoid ऑर्गन में जाकर जो बकवास वाली सेल है जो काम की नहीं है उन्हें मार दिया जाता है। क्लियर है? This is called as negative selection. Clear clear clear, done है। चलो, तो आ, ये जो इम्यून सिस्टम होता है इसके बड़े सारे रोल है। क्या रोल है? इम्यून सिस्टम का मेन रोल होता है इन्फेक्शन को किल करना। इम्यून सिस्टम का काम होता है एंटीबॉडीज बनाना। इम्यून सिस्टम का काम होता है कैंसरस सेल को मारना। इम्यून सिस्टम का काम होता है डैमेज सेल्स को मारना। इम्यून सिस्टम का काम होता है पहचानना कौन मेरा है कौन मेरा नहीं है। इम्यून सिस्टम का काम होता है कि ग्राफ्ट जब हम किसी का ले रहे हैं तो वो रिजेक्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। राइट है मेरे बच्चों इतनी बात? तो अगर किसी का ग्राफ्ट एक्सेप्ट हो रहा है तो मतलब वो मेरा हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स हमारा जो है अच्छा बढ़िया मैच हो रहा है, ठीक है। नहीं आपने किसी का ऑर्गन लिया, नहीं चाहिए, नहीं बॉडी बोले भाड़ में जा, मुझे नहीं लेना तेरा ऑर्गन, तो मतलब मैचिंग सही से नहीं हुई है, ठीक है। तो ये इम्यून सिस्टम का ही तो काम है। तो इम्यून सिस्टम जो होता है अगर वो अच्छा है तब तो बहुत बल्ले बल्ले है, पर अगर अच्छा नहीं है तो अपनी ही बॉडी सेल्स को अटैक करके ऑटो इम्यूनिटी कॉज कर देता है। अब आपको मैं ये बता रही थी कि आपके पास दो सेल्स होते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट लिम्फॉइड ऑर्गन में बनते हैं। लिम्फॉइड ऑर्गन वो होते हैं जिनके अंदर मैच्योरेशन प्रोलिफरेशन होता है, ठीक है। ध्यान से देखो एक सेकंड, मैच्योरेशन एंड प्रोलिफरेशन होता है मतलब मैच्योरेशन पहले फॉर्मेशन होगा फिर मैच्योरेशन होगा, ये प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन, और प्रोलिफरेशन secondary lymphoid ऑर्गन। तो बेसिकली मैच्योरेशन तब होगा जब बनेगा। तो बेसिकली लिम्फॉइड ऑर्गन वो ऑर्गन होते हैं, ठीक है, लिम्फॉइड ऑर्गन वो ऑर्गन होते हैं जहां पर क्या होता है, बोलो मेरे साथ, क्या बोलोगे, जय माता दी बोलोगे, चलो बोलो, ठीक है। क्या क्या होता है यहाँ पे, होता है फॉर्मेशन।
अब आधे बच्चों को यही नहीं समझ में आ रहा है कि फॉर्मेशन किस चीज का हो रहा है। अरे रे, अरे रे, ठीक है, T cell plus B cell का लिम्फॉइड ऑर्गन में क्या होता है, फॉर्मेशन होता है, फिर क्या होता है बच्चों जी, मैच्योरेशन होता है, फिर क्या होता है बेटा जी, ठीक है, प्रोलिफरेशन होता है, फिर क्या होता है जिगर के टुकड़ों जी, बोलो बोलो बोलो, प्रोलिफरेशन का स्पेलिंग थोड़ा ऐसा हो गया अजीब सा, फिर क्या होता है, एक्टिवेशन हो गया, ठीक है। तो बेसिकली ये लिम्फॉइड ऑर्गन का काम ये ये होता है। अब आपके बॉडी में अलग अलग टाइप के lymphoid ऑर्गन है, जैसे टॉन्सिल है, thymus है, spleen है, ठीक है, माल्ट है, ओके, गाल्ट है, gut associated lymphoid tissue, mucosal associated lymphoid tissue, appendix है, peyer's patches है, बड़े सारे हैं, ठीक है। बर्ड्स में कुछ अलग टाइप के हैं, they have bursa of Fabricius, बहुत सारे हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे को देखना यह है कि लिम्फॉइड ऑर्गन कितना टाइप का होता है बच्चों। लिम्फॉइड ऑर्गन दो प्रकार का होता है, एक होता है primary lymphoid ऑर्गन बेटा जी और एक होता है secondary lymphoid organ. Primary lymphoid organ में बेटा जी हमको पढ़ना है दो प्रकार के lymphoid ऑर्गन बेटा जी, एक है thymus और एक है बोन मैरो। और सेकेंडरी में lymph nodes पढ़ना, भाई इतने सारे lymph nodes होते हैं कि अब कहना ही क्या, मतलब ये मानो कि बॉडी का 50% जो हिस्सा है उसके, मतलब पूरे लिम्फॉइड टिश्यू में 50% lymph nodes होते हैं, ठीक है। spleen पढ़ना है, peyer's patches पढ़ना है और लिम्फ नोड तो हर जगह होते हैं। मतलब अगर मैं बोलूँ कि लिम्फॉइड टिश्यू में सबसे अधिक कौन सा जो है आपका वो होता है लिम्फॉइड टिश्यू, तो आप बोलोगे lymph node, more than 50%, more than 50% जो lymphoid organs हैं वो लिम्फॉइड टिश्यू है, उनमें से 50% तो लिम्फ नोड ही है, ठीक है। आइए बात करते हैं। अब यहाँ पर डिफरेंस लिखा हुआ है, what is the difference between primary lymphoid organ and the secondary lymphoid organ. चलो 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 पढ़ते हैं। primary lymphoid ऑर्गन में देखते हैं क्या है, और नहीं समझ में आ रहा तो मैं पढ़ के सुना रही हूँ, समझाती भी हूँ। Organs of the immune system where the lymphocyte formed and mature. बस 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 पकड़ ली, क्यों रे जमूरो, समझ में आई बात क्या बोल रही हूँ मेरे प्यारे बच्चों? देखो तो immune system, primary immune system वो सिस्टम होता है जिसमें आपके लिम्फोसाइट फॉर्म होते हैं और मैच्योर होते हैं, और सेकेंडरी lymphoid ऑर्गन वो ऑर्गन होता है जहां पर लिम्फोसाइट क्या होते हैं, प्रोलिफरेट होते हैं, नंबर बढ़ाते हैं और इनिशिएट होते हैं किलिंग के लिए, ठीक है। नाउ उसके बाद primary lymphoid ऑर्गन में allow lymphoid stem cell to proliferate, differentiate and mature, ठीक है। प्राइमरी नहीं, एक्चुअली uh, यहाँ पर थोड़ा वो लिखा है, जो आपका प्रोलिफरेशन और फंक्शनैलिटी है वो जनरली सेकेंडरी सेकेंडरी में होती है, पर बहुत सारे ऐसे लिम्फॉइड टिश्यू हैं जहाँ पे प्रोलिफरेशन भी हो जाता है, ठीक है। इधर कंटेंट टी और बी सेल, ये content both B and T cell. Normally जैसे बोन मैरो है, ठीक है, जैसे बोन मैरो में बी एंड टी सेल बहुत बनती हैं, पर मैच्योर सिर्फ बी सेल होती है, टी सेल में, thymus में होती है T cell. They have no contact with antigen. Primary में कोई एंटीजन से काउंटरेक्ट नहीं होगा, एनकाउंटर नहीं होगा, पर यहाँ पर एंटीजन से लड़ाई होगी। ये हमेशा अपने एज के साथ कम होते जाते हैं, रिड्यूस होते जाते हैं, जबकि सेकेंडरी lymphoid ऑर्गन जो होते हैं ये एज के साथ बड़े होते जाते हैं। क्लियर हो गई इतनी बात? चलिए primary lymphoid ऑर्गन के बारे में और पढ़ते हैं। देखिए क्या है कहानी।
चलिए अब हम लोग आपकी, हम लोग आपकी स्लाइड रीड करेंगे कि वो क्या बोलना चाहती है। देखो वही बोलेगी जो मैं बोल रही हूँ। प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन वो ऑर्गन होते हैं जहां पर टी और बी लिम्फोसाइट मैच्योर होते हैं, ठीक है, and mature and acquire their antigen specific receptor, ठीक है, तो वहां पर बनते हैं और उनके ऊपर एंटीजन स्पेसिफिक रिसेप्टर लगते हैं। इसका मतलब ये कि वो इन रिसेप्टर के माध्यम से कौन मेरे सेल बॉडी का सेल है कौन नहीं है उसको पहचान पाते हैं। After maturation the lymphocyte migrates to the secondary lymphoid organ, ठीक है, उसके बाद ये उड़ते हुए कहाँ जाते हैं, ये जाते हैं सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में। समझ में आ गई बात, क्या क्या बोला, ध्यान से सुनो मेरी बात। पहले हुए बने वो, ठीक है, बनने के बाद उनके ऊपर एंटीजेनिक रिसेप्टर लगे जिससे वो एंटीजन को पहचान पाते। फिर उसके बाद वो उड़ते हुए कहाँ चले गए, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में। प्राइमरी lymphoid ऑर्गन में बोन मैरो और thymus को आपको पढ़ना है। चलिए अब हम लोग समझते हैं, ये this is the structure of bone, ठीक है, आपका जो ये वाला एंड होता है बोन का, this is called as epiphysis. यहाँ पर आपका बोन मैरो सबसे अधिक पाया जाता है। चलिए बोन मैरो स्टार्ट ही कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये thymus है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन है आपका बोन मैरो। चलो बोन मैरो क्या होता है, ये मेन lymphoid ऑर्गन है जिसमें हर प्रकार की ब्लड सेल्स और लिम्फोसाइट बनते हैं, ठीक है। समझ में आ गई बात, क्या बोला मैंने। Basically how many bone marrow we have, we have basically two प्रकार, two types of bone marrow, one is the red bone marrow and one is the yellow bone marrow, ठीक है। ये जो एंड्स होते हैं बोन के वो होते हैं आपके रेड बोन मैरो, और ये जो बीच वाला पेट हो, जो हिस्सा है बोन का, यहाँ पर होता है येलो बोन मैरो, ठीक है। जब आपकी एज कम होती है तो the amount of red bone marrow is more, और जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है the red bone marrow get converted into yellow and then yellow converted into the white bone marrow, ठीक है। पर इमरजेंसी कंडीशन में जो येलो बोन मैरो होता है वो भी आपका रेड बोन मैरो में कन्वर्ट हो सकता है। रेड बोन मैरो जो एरिया होता है मेनली यहाँ पर, यहाँ पर जनरली बनती हैं, कहाँ क्या चीज़ बनती है, यहाँ पर ज़्यादातर आपकी आरबीसीज और बहुत सारे टाइप की डब्ल्यूबीसीज बनती हैं। येलो बोन मैरो जनरली क्या करता है, वो फैट्स को स्टोर करने का काम करता है। समझ में आ गई बात। So this is the marrow cavity जहाँ पे बोन मैरो पाया जाएगा, ठीक है, समझ में आ गई बात। सो, यहाँ पर आपका अच्छा बी और टी दोनों लिम्फोसाइट यहाँ पर बनते हैं, पर मैचुरेशन बी लिम्फोसाइट का यहाँ होता है, टी लिम्फोसाइट का thymus में होता है। तो समय जब आप, जब आप छोटे बच्चे थे, बड़ी शरारत करते थे, तब आपके बोन मैरो में सारे पूरे जगह पर रेड बोन मैरो बना करता था। पर जैसे जैसे आपका बुढ़ापा आया, जैसे जैसे आप बड़े होते गए, the red bone marrow get converted into the yellow, पर इमरजेंसी में the yellow get converted into the red too, ऐसा भी हो सकता है। चलिए नेक्स्ट is thymus. Thymus जो होता है ये, ठीक है, यहाँ पर अगर आपके देखें तो यहाँ पर एक ऐसे बटरफ्लाई शेप की ग्लैंड होती है, this is called as thymus. Thymus को आपको याद रखना है टी सेल से, ठीक है। यहाँ पर टी सेल भले ही आपकी बोन मैरो में बनती हैं, पर मैचुरेशन हमेशा इनका thymus में ही होता है। कहाँ प्रेजेंट होती हैं बच्चों?
ये प्रेजेंट होती है नियर बाय द हार्ट. समझ में आ गई बात? तो thymus जो होता है ये आपके हार्ट के पास प्रेजेंट होता है और ये आपका टी सेल मैचुरेशन के लिए जाना जाता है। पर यहाँ पर भी कहानी ये है कि जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाएगी तो thymus का जो साइज होगा वो छोटा होता जाएगा। समझ में आ गई बात? जब आप छोटे बच्चे थे तो आपका immune system अच्छा रहता है, पर जैसे जैसे आप बड़े होते जाएंगे वैसे वैसे आपका thymus का साइज रिड्यूस होता जाएगा, जो ये इंडिकेट करता है कि बड़े एज होने के बाद आपकी इम्यूनिटी लेस हो गई है, क्योंकि साइज कम होगा, छोटा होगा तो मैच्योर भी टी सेल कम होंगी तो आपकी इम्यूनिटी गिरेगी, ठीक है। Thymus is quite large, uh, large in size at the time of birth, but keep reducing with the age. As started earlier, T lymphocyte and B lymphocyte are responsible for the cellular and humoral immune response respectively. हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो बेसिकली करते क्या है, जो thymus और बोन मैरो हैं ये बी और टी सेल्स बनवाते हैं, जो कि बी सेल आपको ह्यूमरल इम्यूनिटी और टी सेल आपका सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी देता है। समझ में आ गई बात, क्या हुआ बोन मैरो और thymus? आपको इसमें इतना ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा आपको अकल लगानी नहीं है, ठीक है। सो बोन मैरो क्या होता है ये समझ गए। बोन मैरो बोन्स के अंदर पाया जाने वाला वो स्ट्रक्चर है जिसके अंदर सारी टाइप के लिम्फोसाइट्स और आरबीसी बनती है, ठीक है। फॉर्मेशन यहाँ होगा, ठीक है। अब बी सेल का मैचुरेशन बोन मैरो में होता है, पर टी सेल जो यहाँ बनी उसका मैचुरेशन thymus में होता है। मैचुरेशन का मतलब ये है कि सेल्स के ऊपर हमको एंटीजेनिक रिसेप्टर लगा देना है, ठीक है। तो जहां पे फॉर्मेशन और मैचुरेशन होगा वो होते हैं primary lymphoid ऑर्गन, और मैच्योर होके आपकी बी और टी सेल कहाँ चलती हैं, टंग टंग टंग, ये जाती हैं आपके secondary lymphoid ऑर्गन में। समझ में आ गई बात, कहाँ जाती हैं, secondary lymphoid ऑर्गन में। समझ में आ गई बात। चलिए अब इसमें हमको क्या-क्या पढ़ना है वो देखते हैं। इसमें आपको जो है थोड़ी सी चीजें पढ़नी है, जैसे आप इसमें lymph nodes पढ़ेंगे, आप इसमें spleen पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। After maturation, B lymphocyte and T lymphocyte migrates via blood, vascular and lymphatic system to the secondary lymphoid organ where they undergo the proliferation and the differentiation. ठीक है, अच्छा यहाँ पर मेरे पास एक पॉइंट छूट गया है जो मैं यहाँ पे ऐड करना चाहती हूँ। प्रोलिफरेशन के बाद आता है डिफरेंशिएशन, जो यहाँ पे ऐड कर रही हूँ बच्चों जी, ठीक है। यहाँ पर मैं थर्ड एक और पॉइंट ऐड करना चाहूंगी, डिफरेंशिएशन, ठीक है। So one and two is differentiation, differentiation, ठीक है, डिफरेंशिएशन एंड देन एक्टिवेशन, ये तीनों प्रोसेस secondary lymphoid ऑर्गन में होते हैं। चलिए, तो प्रोलिफरेशन का मतलब नंबर बढ़ेगा, डिफरेंशिएशन का मतलब ये है कि तू टू हेल्पर सेल है, तू टी साइटोटॉक्सिक सेल है, तू टी सप्रेसर सेल है, डिफरेंशिएट होगा काम, ठीक है, और ज्यादा नंबर बढ़ेगा उसका। और उसके बाद जो है डिफरेंशिएशन का मतलब ये भी होता है, चलो देखो ध्यान से, अब यहाँ पर बात चली है तो थोड़ा सा काम बता ही देती हूँ आपको, ठीक है। चलिए secondary lymphoid ऑर्गन के बारे में बात कर रहे हैं। Secondary lymphoid organ, ठीक है। चलो बात चली है तो फिर कंफ्यूजन नहीं हो तो बता ही देती हूँ सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में क्या क्या होता है। सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में मैम सबसे पहले होता है प्रोलिफरेशन, ठीक है, सुनते जाना बस ध्यान से। प्रोलिफरेशन का मतलब क्या है कि यहाँ पर नंबर जो है वो इंक्रीज होता है, ठीक है। क्या इंक्रीज होता है? नंबर इंक्रीज होता है। किसका नंबर इंक्रीज होता है बेटा जी? बी सेल का और टी सेल का। समझ आ गई बात। उसके बाद सेकेंड चीज जो यहाँ पर होती है बच्चों जी वो क्या होती है? प्रोलिफरेशन के बाद यहाँ होता है डिफरेंशिएशन, ठीक है। क्या होता है? डिफरेंशिएशन, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब यहाँ पर जो बी सेल बनी है, ध्यान से देखना, ये जो बी सेल यहाँ से आई है ये डिफरेंशिएट होंगी। किसमें डिफरेंशिएट होंगी याद करिए, जाने याद है कि नहीं तुम्हें? बी सेल डिफरेंशिएट होंगी किसमें? ये डिफरेंशिएट होंगी प्लाज्मा सेल्स में और ये डिफरेंशिएट होंगी मेमोरी सेल्स में। क्लियर? और टी सेल किसमें डिफरेंशिएट होंगी बच्चों? ये भी डिफरेंशिएट होंगी आपकी इफेक्टर टी सेल्स में, ठीक है, effector T cell, effector T cell कौन सी? साइटोटॉक्सिक टी सेल, ठीक है, और आपकी मेमोरी में। Clear? This is called as differentiation. Done हो गई। तो डिफरेंशिएशन हुआ और जब डिफरेंशिएट हो गई, सबको अपना अपना काम पता चल गया, तो अब होगा activation, killing of pathogen. Clear हो गया? तो ये बात आपको पता होनी चाहिए कि फॉर्मेशन और मैचुरेशन primary lymphoid ऑर्गन में होता है, पर ब-, नंबर का बढ़ना, कौन किसको क्या काम कर देना है, ये डिफरेंशिएशन और एंटीजन से लड़ना, ये सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में होता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो आफ्टर मैचुरेशन बी और टी लिम्फोसाइट जो होते हैं ये ब्लड से होते हुए कहाँ जाते हैं आपका? ये जाते हैं आपके सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में, ठीक है। और उसके बाद सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में ये अपना नंबर बढ़ाते हैं और नंबर बढ़ाने के बाद हर किसी को बी सेल बहुत सारे बन गए। अब ये बी सेल क्या बनाएँगे? प्लाज्मा सेल और मेमोरी सेल्स, ठीक है। बहुत सारे बी सेल बन गए, बहुत सारे टी सेल बन गए। अब टी सेल भी डिफरेंशिएट हो गए, क्या बनाएँगे? Memory T cell, T cytotoxic cell, helper cell और सप्रेसर सेल, ठीक है। This is called as differentiation. In the secondary lymphoid tissue the lymphocyte do not remain and move from one lymphoid organ to the another lymphoid organ through the blood. तो प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन में आप क्या देखते हो कि ब्लड और लिम्फ के माध्यम से पूरे बॉडी में जो आपके, अ, क्या कहते हैं, आपके बी और टी सेल्स होते हैं वो जाते हैं, ठीक है। पर उसके बाद एक बार जब वो सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में पहुँच गए उसके बाद उनका मूवमेंट नहीं होता है, ठीक है। समझ में आ गई बात? चलिए देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख देती हूं मैं no movement, movement of B cell and T cell, ठीक है। यहाँ पर कोई भी मूवमेंट बी या टी सेल का नहीं हो सकता है, ठीक है। जो भी आपका प्राइमरी जो है, प्राइमरी इतना सारा बनाता है कि उसको अलग-अलग काम करवाने के लिए, मतलब बेसिकली, अ, प्रोलिफरेट कराने के लिए अलग-अलग लिम्फॉइड ऑर्गन की सहायता लेनी पड़ती है। पर एक बार अगर आप सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में आ गए बच्चों तो आप वापस नहीं जा सकते हैं ब्लड के माध्यम से। तो ये आपको पता होना चाहिए बच्चों कि मैं क्या बोल रही हूँ कि प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन से जो आपके बी बी और टी सेल्स होते हैं वो सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में ब्लड और लिम्फ के माध्यम से आते हैं। पर बच्चों अगर एक बार आ गए सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में तो अब जो है ये ब्लड दूसरे लिम्फॉइड ऑर्गन में ब्लड और लिम्फ के माध्यम से नहीं जा सकते। Clear? Let me drink some water. अब ये समझ में आया आपको। अब इन लिम्फॉइड ऑर्गन के आसपास से, ठीक है, इन लिम्फॉइड ऑर्गन के आसपास से कोई भी इंफेक्शन होकर गुजरेगा तो भैया उसकी किलिंग तो होनी ही होनी है। डन है। जैसे कि एग्जांपल बताओ, lymph nodes, spleen, tonsils, peyer's patches in the small intestine, mucosal associated lymphoid tissue, gut associated lymphoid tissue, ये सारे सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन होते हैं। अब एक एक करके शुरू करते हैं lymph nodes. ठीक है, आपकी बॉडी में बहुत सारे lymph nodes होते हैं। ठीक है, अब आपको ये समझ में आया ना कि सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन होता क्या है। जितने भी lymphoid organs आपकी बॉडी में हैं, चाहे टॉन्सिल है, चाहे peyer's patches है, चाहे कुछ भी है, इन सब में बहुत सारे बी और टी लिम्फोसाइट हैं। जैसे ही इन्फेक्शन इस एरिया से होकर गुजरेगा, खा लिए जाएंगे इन्फेक्शन। ठीक है, it is as lymph nodes are the small solid structure found at the interval along with the lymphatic system. आप देखो पूरी बॉडी में भयंकर वाले lymph nodes हैं, जैसे कि ये देखो नेक में lymph nodes हैं, चेस्ट में लिम्फ नोड कितने सारे हैं, आर्म पिट के पास कितने सारे हैं, एब्डोमिनल टमी वाले एरिया में कितने सारे हैं, ये lymphatic vessels हैं जो पूरे बॉडी में फैली हुई हैं, ये ग्रॉइन वाला जांघों वाला एरिया जहां पर आपके लिम्फॉइड टिश्यूज लिम्फ नोड पाए जा रहे हैं। बेसिकली अब आपको मैं थोड़ा सा और चीज़ें समझाने की कोशिश करती हूँ, कोशिश क्या देखती हूँ, देखती क्या बताऊंगी ही। ठीक है, तो आपकी बॉडी में आप देखो पूरे बॉडी में lymphatic vessels जो है वो फैली हुई हैं। ठीक है, lymphatic vessels क्या हुई हैं, फैली हुई हैं। आप लोगों ने ये पढ़ा कि इन सेकेंडरी lymphoid organs में जो आपका, मैं आपको एक छोटा सा डायग्राम बना के समझाती हूँ, ठीक है, जिससे आपको और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Diagram visualisation is the best thing, isn't it? चलो बच्चों देखो, सो ये है हमारा बोन मैरो। ठीक है, ध्यान से समझना, यहाँ से आपको सारी कहानी क्लियर हो जाएगी। ओके, सो ये है बच्चों हमारा बोन मैरो, डन हो गई। आप समझना, बोन मैरो में हमारे पास क्या पड़ी हुई है, बी सेल। बोन मैरो में हमारे पास क्या पड़ी हुई है, बी सेल और टी सेल। ठीक है, बोन मैरो में क्या पड़ी हुई है आपकी, B cell and T cell. B T B T लिख रही हूँ। ठीक है, बी सेल और टी सेल, ये मान लो क्या है, lymphatic vessels है। ठीक है, ये क्या है बच्चों जी, लिम्फेटिक। मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि आप जो हैं 12th क्लास के स्टूडेंट हैं और आपको ये पता है कि लिम्फेटिक वेसल क्या होती है ना, पता होना चाहिए। अगर आप कक्षा 12वीं के छात्र छात्रा हैं मेरे लल्ला, तो तुमको ये तो पता ही होना चाहिए ना कि ये भी नहीं पता है मैडम हमको ये तो पता नहीं कि हमने खाना क्या खाया, ये क्या खाक पता होगा। अरे यार पढ़ा करो यार, biology तो वैसे इतना प्यारा सुंदर सुकुमार प्यारा सुसज्जित प्यारा सा लल्ला सा नन्ना सा मुन्ना सा सब्जेक्ट है, उसको भी नहीं पढ़ते यार। जब तुम ये नहीं पढ़ते तो फिजिक्स केमिस्ट्री क्या ही पढ़ते होगे, खाक टिंडा है। तो इसको पढ़ा करो, कितना अच्छा है। बोन मैरो में बी और टी सेल बन गए, वाह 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 वाह, बोलो बोलो क्या बात क्या बात। अब यहां से lymphatic vessels निकलती हैं, ठीक है। और ब्लड में भी ऐसा नहीं है कि सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन में सिर्फ और सिर्फ लिम्फेटिक वेसल से ही हम बी और टी सेल दे सकते हैं, ब्लड वेसल से। अब बेटा जी ये लिम्फेटिक वेसल जो है ना, ये लिम्फेटिक कैपिलरीज जो है, बहुत सारी लिम्फेटिक कैपिलरीज यहाँ पर इनलार्ज हो जाती हैं और इसे हम कहते हैं लिम्फ नोड, ठीक है, या secondary lymphoid, secondary lymphoid organ, ठीक है, क्या कहते हैं, सेकेंडरी lymphoid ऑर्गन। और यहाँ पर बी और टी सेल को छोड़ दिया जाता है, यहाँ पर ये एक्टिव प्रोलिफरेट, डिफरेंशिएट और एक्टिव होती है। समझ में आई बात? अब आपको मैं यह बताने की कोशिश कर रही थी कि मान लो कि ब्लड में यहाँ से कोई इन्फेक्शन आ रहा है, ठीक है, मान लो कि ये आपकी ब्लड वेसल्स है, ठीक है, और अगर मान लो यहाँ से कोई इन्फेक्शन आ रहा है तो यहाँ पर इन्फेक्शन वो किल कर दिया जाएगा। समझ में आ रही बात? तो यहाँ से जो है आप कौन सी बी और टी लिम्फोसाइट ला रहे हो जिसको प्रोलिफरेट करना है, यहाँ पर lymph nodes is nothing, it is the enlargement of lymphatic vessel. छोटे छोटे आप देखोगे, अगर आपको ये वाला स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा हो तो पूरे शरीर में lymphatic vessels फैली हुई हैं, ठीक है, <coughs> सॉरी, पूरे शरीर में lymphatic vessels फैली हुई हैं। और lymphatic vessels जो होती हैं वो हर जगह पे देखो, lymphatic vessels जो है, ये लिम्फेटिक वेसल, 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 ये सब जगह पे जा जाके जुड़ती हैं और इनलार्ज हो जाती हैं। This is called as lymphoid organ. Lymphatic vessel B और टी लिम्फोसाइट ला रही हैं, कहाँ से? बोन मैरो से ला रही हैं, thymus से ला रही हैं, और वहां पे जा जाके वो उन्हें छोड़ती जाती हैं और बोलती हैं कि बेटा तू अपना नंबर बढ़ा ले, डिफ्रेंशिएट कर ले और एक्टिव हो जा, और तेरे आसपास से कोई भी एंटीजन अगर छूट के गया तो तेरा भरता बना देना हमें। समझ में आई बात? तो ये लिम्फ नोड का काम क्या होता है? इस लिम्फ नोड का काम होता है कि लिम्फ यहाँ पे ड्रेन करो, और लिम्फ से आप ला क्या रहे हो? लिम्फ से आप ला रहे हो आपके बी और टी लिम्फोसाइट, जिनको हमको करना क्या है, जिनको हमको प्रोलिफरेट करके, डिफ्रेंशिएट करके एक्टिव करना है। तो इस इनका काम ये होता है, बोन मैरो का काम और आपके thymus का काम एक होता है कि मैच्योर करके दो इनको, और ये जो है ब्लड के माध्यम से और आपके lymphatic vessels के माध्यम से इन lymph nodes में आ आके लिम्फ ड्रेन होता है और वहां पर बहुत सारे बी और टी लिम्फोसाइट पहुंच जाते हैं और वहां पर इन्हें एक्टिव किया जाता है। समझ में आ गई बात? तो लिम्फ नोड क्या है? ये सॉलिड स्ट्रक्चर हैं जो बॉडी के हर छोटे छोटे इंटरवल्स में पाए जाते हैं, क्योंकि इन्फेक्शन का कोई दीन ईमान है यार, ये तो बिन बुलाए मेहमान जैसे हैं, कहीं भी पहुंच जाते हैं खाने पीने के लिए, तो इनका कोई दीन ईमान नहीं होता, हर बॉडी के रेगुलर इंटरवल पे पाए जाते हैं। It is compose of lymphoid tissue and act as a filter of the lymph, ठीक है। तो यहाँ पर हम सारा लिम्फ ड्रेन कर लेते हैं, सारी बी और टी लिम्फोसाइट उसे ले लेते हैं और फिर लिम्फ को आगे जाने देते हैं। यहाँ पर लिम्फ फिल्टर, हम कह सकते हैं कि चीजें हम उससे ले रहे हैं तो फिल्टर ही तो कर रहे हैं। Preventing foreign particle from the entering the blood stream. तो बेसिकली अगर लिम्फ में कोई इन्फेक्शन आया तो लिम्फ नोड में ही उसे खत्म कर दिया जाता है। अल्टीमेटली आपको पता होना चाहिए क्लास इलेवेंथ में आपके ये कंसेप्ट एकदम मक्खन जैसे क्लियर होने चाहिए, ओए मक्खन मक्खन ओए। और अगर आपका नहीं है तो लिम्फेटिक सिस्टम का लेक्चर जाके लगाइए। अल्टीमेटली सारा लिम्फ जो होता है वो ब्लड में जाके मिक्स होता है फ्रॉम द वेना कैवा, ठीक है। सबक्लेवियन वेन से मिक्स होता है, सबक्लेवियन वेन जो है कनेक्ट होती है आपकी मेजर वेन में। तो अगर लिम्फ में कोई, जैसे हम यहाँ से लिम्फ लेके आ रहे हैं उसमें बहुत सारे बी और टी लिम्फोसाइट है, पर लिम्फ जो होता है अगर उसमें कोई इन्फेक्शन हो गया है, मान लीजिए ब्लड में कोई इन्फेक्शन था, ब्लड से लिम्फ में आ गया, लिम्फ तो है इन्फेक्शन को मारता हुआ चलेगा ताकि जब अल्टीमेटली वो ब्लड में मिक्स हो तो ब्लड में कोई इन्फेक्शन नहीं पहुंचना पड़ेगा। ठीक है, ये कहानी क्लियर हुई आपको? समझ में आ रहा है कि आया टकराया और रिफ्लेक्स एक्शन हो गया है? बोलो मेरे साथ। लिम्फ जो है ना बच्चों ध्यान से सुनो, देखो देखो क्या बोल रही हूँ मैं, लिम्फ क्या है तुमको पता है? लिम्फ क्या है? लिम्फ एक ब्लड का पार्ट है, समझ में आ रही बात? हम लोग ब्लड को प्रेशर को मेंटेन करने के लिए आर्टरी से जब हम जाते हैं वेन की ओर तो हम कुछ पार्ट उसका निकाल लेते हैं। क्या निकाल लेते हैं बोलो? हम निकाल लेते हैं उसका डब्ल्यू बी सीज, ठीक है, हम निकाल लेते हैं कुछ छोटे मोटे पानी वानी प्लाज्मा वगैरह, और लिम्फ बनाते हैं। लिम्फ टिश्यू में भरा हुआ रहता है। लिम्फ का जब काम खत्म हो जाता है, लिम्फ में क्या है? लिम्फ में है आपके बी और टी लिम्फोसाइट जो बोन मैरो बना बना के दे रहा है। उसके बाद हम उसे लिम्फेटिक वेसल में जाते हैं। अब ये बी और टी लिम्फोसाइट lymphatic vessel जाती है और बीच बीच में ड्रेन इनलार्ज जाती है, सारा लिम्फ वहाँ भरते जा रहे हैं और वहीं पर बी और टी लिम्फोसाइट मैच्योर होती जा रही हैं। जब ब्लड से हम लिम्फ बनाते हैं तो ब्लड में जो इन्फेक्शन होगा वो लिम्फ में भी आएगा। तो हम ये इंश्योर करते हैं कि लिम्फ जब लिम्फ नोड से में आएगा तो वहाँ उस इन्फेक्शन को मार दिया जाएगा, क्योंकि वहाँ पर बी और टी लिम्फोसाइट जो हैं वो एक्टिव होकर बैठी हुई हैं पहले से कि हमारे हमारे पास से कोई इन्फेक्शन गुजार फिर बताते हैं तुझे। तो what is the work of lymph node? Lymph node वो रास्ता है, वो बैरिगेटिंग है कि भैया आप वहां से पार नहीं हो सकते, पार हो गए तो दूसरा मिल जाएगा, इधर से पार हुआ तो उधर मिल जाएगा। तो पूरे शरीर में लिम्फ नोड का काम ही यही होता है कि कोई भी इन्फेक्शन अगर आसपास से गुजर रहा है तो उसे खा लो। ठीक है, समझ में आई बात? तो ये जो लिम्फ नोड होते हैं ये लिम्फोसाइट बनाते हैं, ठीक है, they also produce lymphocyte and the plasma cells, ये लिम्फ, ये भी लिम्फोसाइट बना सकते हैं। क्लियर हो गई बात? It is composed of lymphoid tissue and act as a filter to prevent the foreign particles from the body. ठीक है, क्लियर हो गई बात? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज spleen. ठीक है, एक second, what is this? Okay, spleen. ठीक है, अब spleen आपको किडनी जैसा दिख, दिख रहा होगा, ठीक है, पर किडनी का भी तो शेप जो है बीन शेप ही होता है, spleen का भी शेप जो होता है वो बीन शेप का ही होता है। ठीक है, अब आपको एक बहुत बहुत अच्छी चीज मैं बताती हूँ, ध्यान से सुनना, है ना। ल ल ल ल ल ल ल, देखो, अ, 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 कहाँ गया यार, चलो मैं आपको बताती हूँ। देखो, देखना ना बच्चों, अगर आपको ब्लड से इन्फेक्शन किल कराना है, समझना, ठीक है, अगर आपका ब्लड में इन्फेक्शन है, ठीक है, अगर आपका ब्लड इन्फेक्शन है तो आपका ब्लड कहाँ जाएगा? spleen में, spleen में, and infection get killed, infection जो होगा वो किल्ड होगा। समझ में आई बात? ठीक, डन। अब अगर आपका टिश्यू में इन्फेक्शन है, टिश्यू में इन्फेक्शन है, ठीक है, तो ये इन्फेक्शन कहाँ किया जाएगा? आपका lymph nodes में, lymph nodes में, ठीक है, okay, and infection get killed. अभी आपको इसको कंसेप्ट समझाती हूँ, ध्यान से समझना है ना, घबराना नहीं। देखो ओके, जितना भी बॉडी का ब्लड होता है वो सब जाता है आपका, ये मान लो ब्लड वेसल है, ठीक है, जितना भी बॉडी का ब्लड होता है ओके वो सब जाता है आपके spleen के पास पूरा, ठीक है। क्यों जाता है? क्योंकि spleen जो होता है ना, यहाँ ये spleen, जितने भी आपके ये spleen के अंदर सारा ब्लड जो है यहाँ पे गया, जितने भी डेड आरबीसीज होते हैं उनको फैगोसाइट करने का काम, जितने भी डेड आरबीसी होते हैं उनको फैगोसाइट करने का काम, और साथ ही जैसे ये डेड आरबीसी पूरे में पड़ी हुई है, ठीक है, these are the dead RBC, और जितना भी इन्फेक्शन भी ब्लड में होगा वो सब spleen में पहुंच जाता है। अब spleen में हम क्या करके बैठे हुए हैं? spleen में हमने बहुत सारे टी सेल बना रखे हैं, बहुत सारे जो है एंटीबॉडीज बना रखी है, ये सब जो है इन्फेक्शन को किल कर देते हैं। मेरी बात क्लियर हुई? अगर आपके ब्लड में इन्फेक्शन है तो ब्लड जो है सारा ब्लड जाता है spleen के पास। spleen को, spleen जो है ये सेकेंडरी lymphoid ऑर्गन है, ये आपको पता है ना, ये सेकेंडरी lymphoid ऑर्गन है। सेकेंडरी lymphoid ऑर्गन में क्या होता है? प्रोलिफरेशन होता है बी और टी सेल का, और क्या होता है? एक्टिवेशन होता है। यहाँ पे बैठी हुई है एंटीबॉडी एक्टिव बैठी है और टी सेल एक्टिव बैठी है, आप तो इन्फेक्शन बताते तुझे। तो इनका काम होता है डेड। देखो सारा spleen का काम क्या होता है, हर जो आरबीसी होती है 120 दिन के बाद अपना काम खत्म कर देती, तो वो क्या करे, मर जाए, ठीक है, क्या करे, क्या करे, मर जाए, नहीं मरना है, इस मर तो गए हो आप, आप जाओगे spleen के पास, spleen जो है उन डेड आरबीसी को खत्म कर देगा, साथ ही साथ अगर कोई ब्लड में इन्फेक्शन होगा तो उसको भी खत्म कर देगा, ठीक है। तो ब्लड में इन्फेक्शन जो किल होते हैं वो जनरली आपकी नॉर्मल डब्ल्यूबीसी से होते हैं, और वो नॉर्मली कहाँ पर होते हैं, आपके spleen में। पर अगर आपके टिश्यू में कोई इन्फेक्शन है, ठीक है, तो टिश्यू में क्या प्रेजेंट होता है, याद करिए, टिश्यू में प्रेजेंट होता है मैम जी टिश्यू फ्लूइड। टिश्यू में क्या भरा हुआ है, टिश्यू के चारों तरफ भरा हुआ है टिश्यू फ्लूइड, और टिश्यू फ्लूइड को अल्टीमेटली नाम क्या देते हैं हम लोग, लिम्फ, ठीक है। और लिम्फ जो होता है वो लिम्फेटिक वेसल से कहाँ ड्रेन होता है, बोलो मेरे साथ, जय माता दी, ठीक है। lymphatic vessel से कहाँ ड्रेन होता है, lymphatic vessel से ड्रेन होता है लिम्फ नोड में, ठीक है। तो क्या समझे, लिंक कर पा रहे हो, ब्लड में इन्फेक्शन है तो ब्लड जाएगा spleen के पास, ब्लड में अगर कोई इन्फेक्शन है तो आपकी आरबीसी मर रही है वहां पर spleen में, और साथ ही साथ वहां पर आपकी टी सेल्स जो है वो अपना नंबर बढ़ा बढ़ा के बैठी हुई है, जैसे इन्फेक्शन वहां पहुंचेगा उसको साफ कर दिया जाएगा। इसका मतलब जब भी spleen से ब्लड निकलेगा तो हमेशा प्योर और शानदार जबरदस्त होगा।
सी इसीलिए जहां क्योंकि आपकी आरबीसी मर रही है, ठीक है, ये आपका अच्छा ब्लड है, गुड ब्लड, ठीक है, इसको बोलते हैं गुड ब्लड, क्योंकि ना तो अब इसमें डेड आरबीसीज हैं, ठीक है, ना तो इसमें कोई डेड आरबीसी है बच्चों, ठीक है, और ना ही इसमें कोई इन्फेक्शन है, ठीक है, ना तो कोई डेड आरबीसी है और ना ही कोई इन्फेक्शन है, ठीक है, समझ आ गई बात, ठीक है। अब क्योंकि डेड आरबीसी को ये खा रहा है इसीलिए हम इसको कहते हैं ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी। ये कहाँ सीखा हमने मैम? टेंथ में सीख लिया था हमने, चलो एक बार और देख लिया, डन। टिश्यू में कोई इन्फेक्शन है तो टिश्यू में टिश्यू फ्लूइड होता है, टिश्यू फ्लूइड को हम लिम्फ कहते हैं। लिम्फ अल्टीमेटली जो है सारा इन्फेक्शन, अब ये लिम्फ में इन्फेक्शन बैठा हुआ है, आ, तो सबकी इस ऐसी की तैसी बचाऊंगा मैं, इसमें इन्फेक्शन बैठा हुआ है, पर आपको पता है कि सारा लिम्फ जो है वो कहाँ ड्रेन होता है, लिम्फ नोड में, बड़ा बना देती हूँ, लिम्फ नोड में ड्रेन होता है। तो जैसे कोई इन्फेक्शन आएगा इसमें इन्फेक्शन को किल कर दिया जाएगा, क्योंकि सारा लिम्फ लिम्फ नोड में ड्रेन हो रहा है, पर साथ ही साथ वहां पर पहले से ही क्या बैठी हुई है, बी सेल और टी सेल, क्योंकि ये प्राइमरी, ये भी लिम्फ नोड भी secondary lymphoid ऑर्गन है। तो यहाँ पर आपका जो पी टी लिम्फोसाइट है वो लिम्फ से, देखो ये जो लिम्फ है ना ये लेकर के आ रहा है बी और टी लिम्फोसाइट, पर ये अभी lymphatic vessels में किल नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि ये अभी क्या नहीं है, एक्टिव नहीं है। जब ये लिम्फ नोड में सारा लिम्फ ड्रेन होगा फिर उसको बैठाया जाएगा, उसको एक्टिव किया जाएगा, इसके साथ साथ लिम्फ लेके और क्या आ रहा है, इन्फेक्शन भी लेके आ रहा है, तो पहले से जो एक्टिव बैठी हुई है वो उसे किल कर ली कर लेंगी। क्लियर है कंसेप्ट? तो ब्लड में इन्फेक्शन है तो spleen मारेगा, ठीक है, और अगर कोई इन्फेक्शन किस में है बच्चों, अगर कोई इन्फेक्शन लिम्फ में है तो कौन मारेगा, lymph node. Clear clear clear. तो लिम्फ नोड में लिम्फ ड्रेन होता है, लिम्फ से कोई इन्फेक्शन आ रहा है तो लिम्फ नोड में मरेगा। ब्लड में जो होता है, ब्लड में अगर कोई इन्फेक्शन है तो वो कहाँ मरेगा, spleen में मरेगा। spleen में भी क्या मैच्योर हो रही है, बी और टी लिम्फोसाइट मैच्योर तो हो चुकी है, एक्टिव क्या हो रही है, बी और टी लिम्फोसाइट। तो ब्लड जो है वो उसका इन्फेक्शन मारा जाएगा spleen से होते हुए, लिम्फ का इन्फेक्शन मारा जाएगा आपका लिम्फ नोड से होते हुए। इसीलिए मैंने आपको कहा कि जो बी और टी लिम्फोसाइट तुमने बोन मैरो में मैच्योर की, thymus में मैच्योर की, वो secondary lymphoid ऑर्गन में जाती हैं और एक्टिव हो जाती हैं। अब ब्लड में कोई इन्फेक्शन आएगा तो एक्टिव बी और टी लिम्फोसाइट बैठी हुई है, वो मार डालेंगे। समझ में आ गई बात? डन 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 डन, ठीक है, क्लियर क्लियर क्लियर। और ये spleen जो है ये और क्या लेके आ रहा है, इन्फेक्शन। तो spleen में जो ये ब्लड आ रहा है ये ब्लड कैसा है, इसमें डेड आरबीसी है, इसमें इन्फेक्शन भी है, और साथ में वो बी और टी लिम्फोसाइट भी हैं जो मैच्योर हुई है। वहां पर ये बी और टी लिम्फोसाइट spleen के पास छोड़ देगा, spleen उसको जो है एक्टिव करती बैठी रहेगी, पर spleen के पास तो ऑलरेडी एक्टिव वाली भी बैठी थी, क्योंकि ब्लड तो कंटिन्यूसली बना हुआ है। एक्टिव वाली इन्फेक्शन को किल कर देंगी, और आपका बाकी जो डब्ल्यू बी सीज है वो भी जो है आपकी डेड आरबीसीज को खत्म कर देंगी, और जो नई वाली मैच्योर वाली बी और टी लिम्फोसाइट आई है वो एक्टिव होती रहेंगी, और जब आपका ब्लड बाहर निकलेगा तो बढ़िया शानदार होगा। क्लियर? तो ब्लड से आप बी और टी लिम्फोसाइट ला रहे हो, इधर जाके छोड़ दे रहे हो, साथ में इन्फेक्शन ला रहे हो, तो spleen उसे पहले जो मैच्योर जो एक्टिव हुई है बी और टी लिम्फोसाइट उसके माध्यम से इन्फेक्शन को किल कर दिया जा रहा है। क्लियर हुआ कंसेप्ट ये? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? प्लीज अगर कोई कंफ्यूजन हो तो मुझे बताना, कमेंट में लिखना, मैं फिर से इसको एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हुआ ना?
कि ब्लड जो है वो लेकर के आ रहा है, ब्लड आ रहा है आपकी वो वाली बी और टी लिम्फोसाइट जो मैच्योर हुई हैं, अभी उनको एक्टिव करना, spleen में लाके छोड़ देगा। इसके साथ अगर ब्लड में कोई इन्फेक्शन होगा तो spleen में ब्लड आएगा तो इन्फेक्शन को भी किल कर दिया जाएगा। उसके साथ ब्लड से क्या आ रहा है, डेड आरबीसीज आ रही हैं तो वो भी इन्फेक्शन को किल कर देंगी, क्योंकि spleen में तो सिर्फ वही वाला ब्लड थोड़ी आ रहा है, कंटिन्यूसली ब्लड आ रहा है। तो spleen जो है वो मैच्योर बी और टी लिम्फोसाइट को लेकर बैठा हुआ है, तू आ बताते हैं, और उसको एक्टिव करता जा रहा है, इन्फेक्शन आता जा रहा है, उसको मारता जा रहा है। Same condition with the lymph too. Clear हो गई इतनी बात? Clear clear clear. So bean shape का होता है spleen, largest single mass of lymphoid tissue in the body, सबसे बड़ा जो आपका लिम्फॉइड टिश्यू है वही यही है। In fetus spleen produces all types of blood cell, ये आपको पता होना चाहिए कि आपका जो फीटस होता है उसमें हर प्रकार की ब्लड सेल spleen बना लेता है, ठीक है। बट इन एडल्ट ये सिर्फ और सिर्फ जो है आपकी लिम्फोसाइट बनाता है। ये आपको क्लियर होना चाहिए कि आपकी लिम्फोसाइट जो, जो आपकी एक्टिव होती हैं और बनती भी है, इवन spleen में बनती भी है लिम्फोसाइट, ठीक है। तो बनती और मैं जो है एक्टिव दोनों यहीं होती हैं, तो बनाएंगी भी यहीं और एक्टिव भी होंगे और आरबीसी डेड यहाँ होती है, पर फीटस में सब बना लेती है, ओके। आगे बढ़ते हैं, टॉन्सिल्स। हम लोगों ने क्लास 11 में वॉल्डेयर्स रिंग के बारे में पढ़ा था, एडेनॉइड हो गए आपके, पैलेटाइन टॉन्सिल्स हो गए, बहुत सारे टाइप के टॉन्सिल्स होते हैं, ठीक है। तो टॉन्सिल्स जो है यूजुअली 6 होते हैं, ठीक है, जिससे वॉल्डेयर रिंग बनती है। लुक एट दिस रिंग यहाँ पे बन भी रही है, आपको दिखाती हूँ मैं, ये देखो एक रिंग टाइप का स्ट्रक्चर, रुको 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 रुको, ठीक है, देखो यहाँ पर एक रिंग प्रकार का स्ट्रक्चर बनता है, it is like that only. ये देखो एक रिंग बनती है, दिस इज द रिंग. तो इस रिंग को हम क्या कहते हैं, Waldeyer ring. We have total 6 प्रकार के टॉन्सिल्स, ठीक है। ये टॉन्सिल करते क्या है कि जब भी आपके खाने से कोई भी इन्फेक्शन अंदर जा रहा होगा, ये क्या है, वही सेम वही चीज यहाँ पे बैठा हुआ है बहुत सारा लिम्फ, क्या लेके बैठा हुआ है, एक्टिव बी और टी लिम्फोसाइट, ठीक है। तो हम बेसिकली यहाँ क्या करते हैं कि जब भी हम खाने से कोई इन्फेक्शन ले रहे हैं, मेरी बात समझ रहे हो, बात को क्या बोल रही हूँ मैं, जब भी हम खाने से कोई इन्फेक्शन अंदर ले रहे हैं तो टॉन्सिल वहीं पर उसे ट्रैप कर लेते हैं, ठीक है। तो ये एक फिल्टर की तरह जो है आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं। कभी भी खाने के माध्यम से कोई भी बैक्टीरिया या कोई भी इन्फेक्शियस एजेंट अंदर नहीं जा सकता है, समझ में आ रही बात। इसीलिए जिसका भी इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है उसके यहाँ पर जो टी और बी लिम्फोसाइट होते हैं वो कम बनने लगते हैं। अगर टी और बी लिम्फोसाइट, ध्यान समझना, यहाँ पर टॉन्सिल्स में टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट इन दोनों का लेवल जो है वो डिक्रीज हो जाता है। और अगर बी और टी दोनों का लेवल डिक्रीज हो जाएगा तो अब आप जब भी कोई खाना खाएंगे तो आपका यहाँ पर पूरा इन्फेक्शन फैल जाएगा और ये अल्टीमेटली जो बैक्टीरिया एंड वायरसेस होते हैं यह आपके टॉन्सिल को ही अटैक करने लगते हैं। समझ में आई बात? तो जब आपके बैक्टीरिया, ठीक है, बैक्टीरिया, हो हो हो, जब आपके बैक्टीरिया, ठीक है, एंड वायरसेस, इन दोनों का अटैक, ध्यान समझना, इन दोनों का अटैक कहाँ होने लगे बच्चों, इन दोनों का अटैक अगर आपके टॉन्सिल में होने लगे तो आपका टॉन्सिल ही इन्फेक्ट हो जाता है। ऐसा कब होता है, ये कंडीशन कब अराइज होती है, जब आपका इम्यून सिस्टम डिक्रीज होता है।
ऐसा कब होता है? जब आपका इम्यूनिटी डिक्रीज हो जाती है। ऐसी कंडीशन में आपका जो टॉन्सिल होता है उसमें हो जाता है इन्फ्लामेशन, और इसे हम कहते हैं टॉन्सिलाइटिस। क्लियर? तो डॉक्टर बोलता है कि टॉन्सिल निकाल दीजिए, इसे हम कहते हैं टॉन्सिलेक्टोमी। क्या कहते हैं? टॉन्सिलेक्टोमी, ये याद रखिएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट होता है peyer's patches. ठीक है, लिम्फ नोड्यूल्स जो होते हैं उनका क्लस्टर आपके इंटेस्टाइन में पाया जाता है, जिन्हें हम कहते हैं peyer's patches. ये मैंने क्लास इलेवेंथ डाइजेस्टिव सिस्टम में भी पढ़ाया है। तो खाने में अगर कोई इन्फेक्शन आपके इंटेस्टाइन में है तो वहां पर इन लिम्फॉइड टिश्यूज के माध्यम से हम किल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक्टिव बी और टी लिम्फोसाइट्स बैठे हुए हैं। वो जैसे इन्फेक्शन में, खाने में कोई इन्फेक्शन होगा वो किल करते जाएंगे। ठीक है, सो यहाँ पर भी लिम्फोसाइट प्रोड्यूस होते हैं, मतलब spleen में भी प्रोड्यूस होते हैं, यहाँ पर भी प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, और आपके एक्टिव भी होते हैं। डन है। सो ये है आपका आ, का, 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 ये है आपके peyer's patches. ठीक है, I don't know ये चल क्यों नहीं रहा है। सो ये है आपके बच्चों peyer's patches, look at this. ठीक है, ये आपके peyer's patches हैं। ठीक है, तो इन्फेक्शन अगर कोई इंटेस्टाइन में होगा तो किल कर दिए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। नाउ अब आपको एक और चीज बताती हूँ मैं। देखो ह्यूमन बॉडी में, ह्यूमन बॉडी में सिर्फ बोन मैरो जो है, ध्यान समझना, ह्यूमन बॉडी में बोन मैरो है आपका जो आपके हर लिम्फोसाइट्स बनाता है, ठीक है, और आपकी आरबीसीज बनाता है। साथ ही साथ आपके लिम्फोसाइट और कहाँ बन सकते हैं? peyer's patches में भी बन सकते हैं, और कहाँ बन सकते हैं? आपके spleen में भी बन सकते हैं, वो secondary lymphoid organs हैं। पर हर ऑर्गेनिज्म में ऐसा नहीं होता। जो बर्ड्स होते हैं उनके क्लोएका वाले रीजन में, cloaca is the common opening for the sperm release and it is also common opening for the excretion. Cloaca जो होता है इसके पास एक एरिया होता है जिसे कहते हैं बर, बर्सा ऑफ फेब्रिशियस। ठीक है, बी बी जो सेल्स हैं वो बोन मैरो से नहीं आया उसका नाम, बी जो बी सेल्स का नाम है ना वो बर्सा ऑफ फेब्रिशियस से आया है। ठीक है, तो जो बर्ड्स का पीछे पूंछ के ओर एक क्लोएका रीजन होता है, इस क्लोएका रीजन में ना आपकी वहाँ उसकी बेचारे की बी और टी टी सेल्स बनती हैं। ठीक है, तो वो नाम बी से बर्सा ऑफ फेब्रिशियस से नाम आया है। तो हर ऑर्गेनिज्म में बोन मैरो नहीं होते, वहां पर वो नाम क्या है? बर्सा ऑफ फेब्रिशियस। ठीक है, डन। अब हम अगला पढ़ते हैं म्यूकोजल एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यूज। ऐसी होता है गट एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यूज। ठीक है, mucosal associated 50%, more than 50% जो आपका लिम्फॉइड टिश्यू है वो यही है। MALTs are significant aggregation of lymphoid tissue. ये क्या है? कुछ नहीं, बहुत सारे लिम्फॉइड टिश्यूज का एग्रीगेशन है, ठीक है, ठीक है, जो कि हमें आपके मेजर ट्रैक्ट्स में दिखाई देता है। जैसे कि कहाँ का, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, एलिमेंट्री कैनाल में। अगर एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो गट एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यूज, ठीक है, और यूरोजेनाइटल ट्रैक्ट में 50% of lymphoid tissue human body के जो होते हैं वो यही है, माल्ट, ओके। और ये do not serve as a filter of lymph, ये लिम्फ को फिल्टर नहीं करते, ठीक। चलो अब इसकी काम देखो क्या होता है। देखो बेसिकली मैं आपके लिए एक डायग्राम लेके आई हूँ।
देखो ध्यान से, है ना, ये मैं आपको बताती हूँ म्यूकोजल एसोसिएटेड जो लिम्फॉइड टिश्यूज होते हैं, दे आर व्हाट, इनका काम क्या होता है। ये कोई फिल्टर विल्टर मारते वारते नहीं है, बस ये रिडायरेक्ट करते हैं किसको, एंटीजन को, तू उधर जा, इधर मत जाना, इधर मत जाना, इधर उधर फैलने से बचाते हैं। तो किल तो भैया आपका नॉर्मल लिम्फॉइड ऑर्गन करता है, म्यूकोजल लिम्फॉइड ऑर्गन ये करता क्या है, ये एंटीजन को बोलता है तुझे इधर उधर नहीं जाना, तुझे कहाँ आना है, तू तू उधर जा लिम्फ नोड के पास, उधर ही मरेगा। अब अलग-अलग जगहों पर इनके अलग-अलग जो है नाम होते हैं, जैसे bronchial associated lymphoid tissue, skin associated lymphoid tissues, gut associated lymphoid tissues, तो ना जगह के हिसाब से इनका नाम बदल जाता है। तो ये करते क्या है, ध्यान से देखो। जैसे मान लो कि ये एपिथेलियल है, ठीक है, जैसे मान लो कि ये आपकी स्किन एपिथेलियम है, ठीक है, यहाँ पर आपका जो है, अ, म्यूकोजल, यहाँ पर आपका म्यूकोजल एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू बैठा हुआ है। ये क्या होता है, यहाँ पर होती है एक एम सेल। कौन सी सेल होती है बच्चों, एम सेल। ध्यान समझना, इसके नीचे क्या प्रेजेंट होता है, एक कैविटी प्रेजेंट होती है। कैविटी दिख रही है, ये कैविटी प्रेजेंट है आपकी। मान लो स्किन एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू की बात कर रहे हैं, वो माल्ट का ही टाइप होते हैं, लोकेशन के हिसाब से इनका नाम बदल जाता है। तो मान लो ये स्किन है आपकी, ठीक है, और उसके नीचे आपको एक कैविटी मिलती है, ठीक है, ओके, और यहाँ पर एक देखो सब जगह एपिथेलियल सेल्स है, पर यहाँ पर नहीं है, इसको कहते हैं एम सेल, ठीक है। अब ये जो है ये पैथोजन अगर यहाँ से घुस रहा है तो ये सबसे पहले इस कैविटी में आता है। अब इस कैविटी में क्या प्रेजेंट है, ये ब्लू वन क्या है, ये है आपके, ये है आपके कुछ नहीं है, ये बी और टी लिम्फोसाइट्स है। अब ये बी और टी लिम्फोसाइट्स जो होते हैं ये लिम्फ नोड में जा रहे हैं, यहाँ से देखो यहाँ से लिम्फ नोड में जा रहे हैं, और ये एंटीजन को इधर भेज रहे हैं। तो एंटीजन जैसे यहाँ पर आएगा यहाँ पर किल हो जाएगा। तो ये किल नहीं कर रहे हैं, किल लिम्फ नोड कर रहा है। ये काम क्या कर रहा है, ये रिडायरेक्ट, ये रिडायरेक्ट कर रहा है कि तुझे यहाँ से यहाँ जाना, इधर से उधर उधर मत चले जाना। समझ में आई बात? So mucosal associated lymphoid tissues वो टिश्यूज होते हैं जो बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स में पाए जाते हैं। ये इन्फेक्शन को किल नहीं करते, उसको रिडायरेक्ट करते हैं कि तुझे लिम्फ नोड में ही जाना है, ठीक है, आपको कहीं इधर उधर नहीं घूमना है। जैसे peyer's patches है, peyer's patches जो होते हैं ये इसके ऊपर भी म्यूकोजल, ये peyer's patches is what, it is a mucosal associated lymphoid tissues too, ठीक है। यहीं से इन्फेक्शन जो है रिडायरेक्ट करते हैं कि यहाँ पे मरेगा, ठीक है। तो ये हर जगह पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये रिडायरेक्ट करते हैं कि तू लिम्फ नोड के पास जाए, इधर उधर मत चले जाना, नहीं तो इन्फेक्शन कहीं और हो जाएगा। क्लियर? आगे बढ़े, चलिए। These are the, uh, they are the centers of lymphocyte production. Apart from B lymphocyte and T lymphocyte, phagocyte, macrophages and dendritic cells are present. तो बेसिकली यहाँ पे लिम्फोसाइट बनते हैं। अगर आप ये कैविटी देखो तो यहाँ पे लिम्फोसाइट, डेंड्राइटिक सेल, मैक्रोफेजेस ये सब बन रहे हैं, ये मार नहीं रहे हैं बस। फिर ये कहाँ जा रहे हैं, लिम्फ नोड में जा रहे हैं, और फिर यहाँ किलिंग होगी। क्लियर है? आगे बढ़े, ठीक है। सो ये हुआ बच्चों हमारा क्या, ये हुआ हमका, हमारा हुआ आपका immune system of the body. Now let's start with the NCERT. Human immune system consist of lymphoid organ, tissues, cells and soluble molecules like antibodies, ठीक है, ये सब मिलकर इम्यून सिस्टम बनाते हैं।
Have you ever read the immune system is unique in the sense that it, it recognize foreign antigen, response to these and remember them? ये हमको पता ही है कि भैया हमारे बॉडी के पास एक ट्रिमेंडस क्वालिटी होती है कि कौन सा मेरा है कौन सा मेरा नहीं है, मैं अच्छे से पहचान सकती हूँ, ठीक है, क्योंकि हमारे पास आपको पता होना चाहिए कि रिसेप्टर होता है सेल के ऊपर। The immune system also plays an important role in allergic reaction, autoimmune diseases और ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन। ये भी आपके इम्यून सिस्टम का ही काम है, ये पढ़ा चुकी हूँ। अब लिम्फॉइड ऑर्गन देखते हैं। These are organ where origin and maturation and proliferation of lymphocyte occur, ठीक। The primary lymphoid organ bone marrow और thymus है, जहां पर इमेच्योर लिम्फोसाइट जो होती हैं वो डिफरेंशिएट होती हैं, ठीक है, एंटीजन सेंसिटिव लिम्फोसाइट बनती हैं और मैचुरेशन के बाद, ठीक है, इनटू एंटीजन सेंसिटिव लिम्फोसाइट, मतलब एंटीजन सेंसिटिव बताया मैंने पहले वो बनेंगी, फिर वो क्या होंगी, मैच्योर होंगी। मैच्योर मतलब उनके ऊपर एंटीजन सेंसिटिव रिसेप्टर लग जाएंगे, ठीक है। उसके बाद वो कहाँ जाएंगी, उसके बाद वो जाएंगी डिफरेंशिएशन के लिए, कहाँ, secondary lymphoid ऑर्गन में। कौन कौन सा दिया है, spleen दिया है, लिम्फ नोड दिया है, टॉन्सिल दिया है, peyer's patches of small intestine दिया और अपेंडिक्स दिया। अपेंडिक्स भी एक लिम्फॉइड ऑर्गन है, ठीक है। secondary lymphoid ऑर्गन क्या देता है, secondary lymphoid ऑर्गन उन बी और टी सेल्स को तैयार करता है, काय के लिए, लड़ने के लिए, ठीक है। एंड उसके बाद पहले वो प्रोलिफरेट होते हैं, फिर वो एक्टिव होते हैं, ठीक है। प्रोलिफरेट मतलब इफेक्टर बनेगा और एक मेमोरी बनेगी, okay. Location of various lymphoid organ in human bodies जो है ये दी हुई है, जैसे ये लिम्फ नोड सब जगह प्रेजेंट होते हैं, ये thymus हो गया, ये lymphatic vessels हो गई, ठीक है, डन। बोन मैरो इज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट lymphoid ऑर्गन जहां पर हर प्रकार की ब्लड सेल्स बनती, चाहे आरबीसी हो चाहे डब्ल्यूबीसी हो। thymus जो होता है ये लोब्ड ऑर्गन है जो नियर बाय द हार्ट होता है, ब्रेस्ट बोन के नीचे होता है। This is the breast bone, ठीक है, ये ब्रेस्ट बोन होती है, ठीक है। thymus जो होता है ये समय के साथ जो है छोटा होता जाता है, ठीक, और प्यूबर्टी के समय जो होता है ये बहुत ही छोटा, बहुत ही स्मॉल साइज का हो जाता है। ये बोन मैरो और thymus करते क्या है, ये माइक्रो एनवायरनमेंट प्रोड्यूस करते हैं। ये क्वेश्चन आ चुका है नीट में बच्चों, ये क्वेश्चन नीट में आ चुका है, ओके ओके। बोन मैरो और thymus का वर्क क्या है, बोन मैरो और thymus जो होते हैं they provide the micro environment for the development and maturation of T lymphocyte. Spleen is a large bean shape का ऑर्गन है, ठीक है। इसके it contain lymphocyte and phagocytes, इसके अंदर बनती है लिम्फोसाइट, ठीक है। इसके ऐसा नहीं spleen के अंदर नहीं बनती, spleen के अंदर बनती भी है, ठीक है। ये फिल्टर की तरह बिहेव करता है, ब्लड में जो भी डेड आरबीसीज होती है, जो भी इन्फेक्शन आता है वो यहीं पर ट्रैप हो जाता है, ठीक है। spleen जो होता है ये ग्रेट रिजर्वायर है इरिथ्रोसाइट का, ठीक है। जो भी जो डेड आरबीसीज होते हैं उनको रिजर्व कर लिया जाता है यहाँ पे। लिम्फ नोड जो होते हैं ये बहुत ही सॉलिड स्मॉल स्ट्रक्चर होते हैं जो कि बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन में प्रेजेंट होते हैं। lymph nodes का भी काम spleen जैसा ही है, लिम्फ में अगर से कोई इन्फेक्शन आ रहा है तो ये यहाँ पर जो है ट्रैप कर लिया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या प्रेजेंट होती हैं आपकी एक्टिव बी और टी लिम्फोसाइट्स जो कि उस इन्फेक्शन को किल करती हैं, ठीक है। Antigen trapped in lymph node are responsible for the activation. Antigens trapped in lymph node are responsible for the activation of lymphocyte present in there cause the immune response. ठीक है, अगर उसमें एंटीजन नहीं आएगा तो कभी आपकी, देखो ध्यान से, जब इन्फेक्शन आता है तभी तो बी और टी लिम्फोसाइट एक्टिव होती है, इन्फेक्शन आएगा नहीं तो एक्टिव क्यों होंगी? तो बेसिकली वो एक्ट, जब, जब, जब जैसे ही इन्फेक्शन आता है ना वो एक्टिवली बैठी रहती हैं, तू आगे चलते को मारते हैं, ठीक है। तो इन्फेक्शन अगर किसी लिम्फ नोड से कभी नहीं जाएगा तो उसकी बी और टी लिम्फोसाइट कभी एक्टिव ही नहीं होंगी। समझ में आ रही बात? तो बेसिकली क्या होता है, जैसे मैंने अभी आपको बोला कि जैसे इन्फेक्शन आया, ध्यान समझना, जैसे मान लो कि यहाँ से ये है आपका लिम्फ नोड, ठीक है, this is the lymph node, okay, और ये है आपकी lymphatic vessel, ठीक। अब यहाँ पर आपकी बी और टी लिम्फोसाइट बैठी हुई है, अभी ये इनएक्टिव है, अभी ये एक्टिव नहीं है, अभी ये इनएक्टिव है, ठीक है। अब जैसे ही, जैसे ही इन्फेक्शन आएगा ये एक्टिव हो जाएंगे और उसको किल करना शुरू कर देंगे। क्लियर है? तो मैंने आपको बताया कि मैंने आपको ये तो नहीं बोला कि यहाँ पर एक्टिवली बैठी होती ना, एक्टिवली नहीं बैठी होंगी, जब इन्फेक्शन आएगा तभी एक्टिव होंगी, ठीक है। समझ में आ गई बात? डन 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 डन, इतनी बात आपको क्लियर हो गई, ठीक। तो बेसिकली यहाँ पर ये लिखा हुआ है lymph node serves to trap the micro organism और other antigen which happen to get into the lymph and tissue fluid में जो भी इन्फेक्शन होगा लिम्फ नोड में मारा जाएगा। Antigen trapped in lymph node are responsible for the activation of lymphocyte present in there and cause the immune response. तो बेसिकली जब एंटीजन उसमें पहुंचता है, जितनी भी आसपास की होती है उन सबको पता चल जाता है, और साथ ही साथ लिम्फ क्या और लेके आ रहा है, वो वाली बी और टी लिम्फोसाइट भी लेके आ रहा है, जिन्हें हमें बाद में चलकर क्या करना है, स्टोर कर लेना है। जैसे एंटीजन आएगा उसको भी हम एक्टिव करते जाएंगे, ठीक है। तो नई वाली एक्टिव ना हो, पुरानी वाली भी जो मतलब बिना एक्टिव हुई बैठी वो फटाक से एक्टिव होंगे और वो किल कर देंगे इन्फेक्शन को। यही मैंने आपको बताया कि lymphatic vessels क्या लेके आ रही हैं, लिम्फेटिक वेसल क्या लेके आ रही है बोलो, ये लेके आ रही है बी और टी लिम्फोसाइट, जिन्हें एक्टिव करना है, उनको वो स्टोर कर देंगी। पुरानी वाली जो होंगी तुरंत एक्टिव होंगे, इन्फेक्शन को किल कर देंगी, ठीक है। जैसे एंटीजन एक्टिव हुई किल कर दी। Clear clear clear, done. Lymphoid tissues located within the lining of the major tract, respiratory tract, digestive tract, urinogenital tract, इनको हम म्यूकोजल एसोसिएटेड lymphoid tissues कहते हैं। 50% बॉडी का यही होता है, ठीक है। सो बच्चों, today we have learn the lymphoid organs of the body, ठीक है। हमने पढ़ लिया lymphoid organ of the body. एक बार आपको पूरी चीजें समराइज कर देती हूँ, ठीक है। हमारे पास बॉडी में, एक बार पूरी चीजें समराइज कर देती हूँ, माइंड मैप सुन लीजिए जल्दी से। हमारी बॉडी में इन्फेक्शन को किल करने के लिए अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। एक होता है प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन, एक होता है secondary lymphoid ऑर्गन, ठीक है। प्राइमरी lymphoid ऑर्गन वो ऑर्गन्स होते हैं जहां पर आपके बी और टी लिम्फोसाइट जो होते हैं बनते हैं और मैच्योर होते हैं। बनते मतलब फॉर्म होंगे और मैच्योर मतलब उनके ऊपर रिसेप्टर लग जाएंगे ताकि वो एंटीजन कौन मेरा है कौन मेरा नहीं उसको पहचान सके, ठीक है। उसके बाद जब ये मैच्योर हो जाते हैं तो ये दो माध्यम से अलग-अलग ऑर्गन्स में जाते हैं। एक पहला ये लिम्फ के माध्यम से जा सकते हैं, लिम्फ के माध्यम से जाकर लिम्फ नोड में जो है मैच्योर वाली बी और टी लिम्फोसाइट है उनको छोड़ते जाएंगे, छोड़ते जाएंगे, छोड़ते जाएंगे। जब कभी भी उस लिम्फ से इन्फेक्शन आएगा तुरंत वो बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट एक्टिव हो जाएंगे, आ, आ गया, आ गया, आ गया, आ गया, और उसको मार डालेंगे वहीं पे, ठीक है।
अब एक माध्यम होता है ब्लड। ब्लड के माध्यम से आपकी ब्लड के माध्यम से भी ये बी और मैच्योर बी और टी लिम्फोसाइट जो होती हैं वो जा सकती हैं। कहाँ जाएंगी? spleen में। spleen में बैठी रहेंगी। अब ब्लड के माध्यम से अगर कोई इन्फेक्शन spleen से होते हुए गया, ठीक है, जो कि आपको पता है कि it is the reservoir of blood, ठीक है, तो तुरंत वो बी और टी लिम्फोसाइट जिनको पहले से आपने बैठा के रखा, वहां आप आर्मी क्रिएट कर रहे हो। समझ में आई बात? जो lymphoid organs होते हैं वहां पर हम कुछ नहीं करते, वहां पर हम फ्यूचर के लिए आर्मी क्रिएट्स करते हैं, ठीक है। हम वहां फेंकते जाते फेंकते जाते फेंकते जाते, जैसे इन्फेक्शन आया तो पुरानी वाली बैठी थी, आ बाकी सब तो छोड़, हम तो बैठे ही तेरे लिए। तो मैंने आपको बताया जो पुरानी वाली बैठी तुरंत एक्टिव होंगे, वो एक्टिवली इंतजार, मैंने कहा था ना, वो एक्टिवली इंतजार कर रहे बैठी रहती, आ तो बताते तुझे हम, ठीक है। समझ में आ रही बात? तो ये बात आपको क्लियर हो गई। So today we have learn the lymphoid organs of your body, primary and secondary. Primary का example thymus and bone marrow, secondary का example mucosal associated lymphoid tissues, peyer's patches, spleen और आपके lymph nodes. I hope you learn and enjoyed the session. इससे एक आध क्वेश्चन तो आना है बच्चों, ठीक है, कोई नहीं रोक सकता, इससे एक आध क्वेश्चन पूछा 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 ही जाएगा, ठीक है। तो आज हमने जो सीखा आई होप कि आपको समझ में आया। अगर आप ऐसे ही मेरे बेहतरीन लेक्चर चाहते हैं, you can visit the website, class 12th में जाइए, मेरी फोटो पे क्लिक करिए, चैप्टर्स बने हुए हैं, जाइए एंजॉय करिए, सब कुछ अरेंज मैनर पे आपको मिल जाएगा। अगर कोई डाउट है तो पूछा करिए, ठीक है। मैंने मुझे मतलब बहुत कम बार ऐसा लगता है, मतलब मुझे अगर किसी बच्चे का बहुत जेन्युइन डाउट लगता है कि अब मुझे इसका आंसर करना बहुत ज़रूरी है, मैं उसका कमेंट सेक्शन में आंसर देती हूँ। नॉर्मली टीचर्स नहीं देते, पर मैं देती हूँ कि मुझे लगता है ये बच्चा शायद ये क्लियर ना कर पाए, तो मैं देती हूँ। तो खुल कर डाउट पूछिए, ठीक है। और डाउट पूछना आपका अधिकार है, उस अधिकार को जो है आप जताना सीखिए, क्योंकि आपके अधिकार आपको तभी मिलते हैं जब आप उसको जताते हैं। Biology एक बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट है बच्चों, इस बात को आपको मानना ही पड़ेगा। आप दूसरों को बताइए, खुद भी पढ़िए और एंजॉय करिए और उन्नति करते रहिए। इसी उम्मीद के साथ नेक्स्ट लेक्चर में मिलूंगी, तब तक thank you so much and bye bye.